दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं यूपीएल स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की। मैं बात करता हूं, यहां पर करीबन आठ परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली है। स्टॉक जैसे ही ओपन होता है गैप डाउन ओपनिंग हमें देखने को मिली है। फोर एट्टी एट रुपीज़ पर अभी स्टॉक बना हुआ है। वहीं वनडे चार्ट की अगर मैं बात करूं, यहां पर भी भयंकर गिरावट जारी है। अगर यही गिरावट जारी रहती है नीचे की तरफ फोर फिफ्टी रुपीज़ का एक सपोर्ट अभी के लिए लगाकर चल सकते हैं। अगर इस सपोर्ट को भी ब्रेक करके स्टॉक नीचे जाता है और निचले लेवल्स दिखा सकता है। यहाँ पर दोस्तों अभी फ्रेश बाइंग को अवॉइड करना है, केवल वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाकर चल सकते हैं। जैसे ही बाइंग का मौका बनेगा हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे, तब तक वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाकर चल सकते हैं। यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है यूपीएल स्टॉक में। वीडियो देखने, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।